दोस्तों, अभी हमें bedni bugyal trek में और अभी हमें bedni bugyal के ऊपर वॉक कर रहे हैं। यहाँ पर जो स्नो कंडीशन है वो पाँच से छः फीट के आसपास में स्नो है, आप देख सकते हैं। Bedni bugyal trek, winter bedni bugyal trek. अब मैं आपको बताऊंगा bedni bugyal क्यों इतना फेमस है, इसकी कहानी कि किसके बारे में। bedni bugyal जो ट्रैक है, जो bedni bugyal है, ये आता है आपका जो हमारी Uttarakhand में आराध्य देवी है मां नंदा देवी। मां नंदा देवी राजजात यात्रा जो होती है उसका जो अहम पड़ाव है वो आ, ये bedni bugyal ही नंदा देवी का एक बहुत ही मान्यता वाला जो पड़ाव होता है बेदनी इसका नंदा देवी राज लोक जात यात्रा जो होती है उसका। तो दोस्तों, तो नंदा देवी जो लोक जात यात्रा होती है वो कुरुड़ से स्टार्ट होती है और आपका होमकुंड में जाके समाप्त होती है। ये पूरा 200 से ज़्यादा किलोमीटर की ये यात्रा होती है। ये वान गांव जो लास्ट गांव है, लाटू देवता का मंदिर है, वहाँ पर लाटू देवता की अगुवाई में नंदा देवी की जो डोली होती है वो चलती है अपने आखिरी पड़ाव की तरफ जो है होमकुंड के लिए, और उस बीच में आता है bedni bugyal. bedni bugyal से आगे की जो यात्रा होती है वो बहुत ही कठिन और दुर्लभ दुर्लभ होती है। यहाँ पर बहुत सारे हमको कठिनाइयाँ जो कठिनाइयों का सामना होता करना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पर सबसे पहले ऑक्सीजन की कमी, दूसरा ठंड इतनी ज़्यादा होती है, और ऐसे ही बहुत सारे छोटे-छोटे कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है यात्रियों को। तो दोस्तों, मां नंदा देवी का एक जो पड़ाव होता है वो यहीं पर होता है, बेदनी कुंड में। यहाँ पर सारे भक्तजन आते हैं और जो पुजारी जी लोग होते हैं वो बेदनी कुंड में स्नान करते हैं और यहाँ से फिर जो यात्रा होती है वो शिला समुंदर के लिए निकलती है। तो दोस्तों, ये जो पड़ाव होता है इसको यहाँ के लिए लाखों श्रद्धालु उस टाइम में जो नंदा देवी यात्रा होती है उसके लिए आते हैं। नंदा देवी की जो यात्रा होती है उसका जो मुख्य यात्रा का जो कारण होता है, जो मन माँ नंदा होती है, जो पार्वती का ही एक रूप है, वो उनको अपने मायके से ससुराल के लिए जाती है और उनके मायके वाले जो श्रद्धालु लोग, हम लोग होते हैं, वो नंदा देवी को ससुराल छोड़ने के लिए पूरे अपने पूरे अपने जत्थे के साथ माँ नंदा देवी की यात्रा करते हैं और माँ नंदा देवी को उनके जो कैलाश उनका ससुराल है, वहाँ उनको विदा करते हैं। तो ये बहुत ही बहुत ही सुंदर ये दृश्य होता है। आप लोग शायद अभी जो आने वाली यात्रा होगी 2024 में होगी, अगर आप लोगों को मौका मिलता है तो एक बार ज़रूर आप आइए उस यात्रा में। बहुत ही सुंदर वो यात्रा होती है। तो दोस्तों, ये है अभी आगे का जो वीडियो है, आगे की जो कहानी है, मैं आपको बताऊंगा अगली वीडियो में अपने। आप बने रहिए हमारे साथ में। आपको अगर हमारा ये ट्रिप, हमारा ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और देखिए कितना पैर अंदर जा रहा है यहाँ पर बर्फ़ में, आप देख सकते हैं हम विंटर में आए हैं। विंटर में यहाँ पर बहुत ही कम लोग आते हैं ट्रिप करने के लिए। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा स्नो कंडीशन है यहाँ पर, जो हमारे साथी लोग आए हुए हैं। कितना कठिन हो रहा है यहाँ पर चलना, वो आप देख सकते हो हमारी वीडियो में। और इस सुंदरता को आप देख सकते हो कि कितना सुंदर ये दृश्य है बेदनी बुग्याल का, माउंट त्रिशूल का। यही रूट है मां नंदा देवी यात्रा के लिए। तो दोस्तों बने रहिए नेक्स्ट वीडियो में, मैं आपको जो बेदनी कुंड है वो पूरा दिखाऊंगा। आप बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।